गुड मॉर्निंग और चलिए लूप के बारे में और कुछ देखते हैं। जो जो अपन ने पढ़ा था फॉर लूप में उसको और एक्सप्लेन करते हैं और देखते हैं कि वो लूप अपना वेरिएबल में मीन्स कोई जावास्क्रिप्ट का अपना एरे है उसमें कैसे वर्क करेगा, ठीक है ना। तो ये मैंने पहले से ही फाइल खोल के रखी है और यहाँ पर फॉर लूप लगाया था अपन ने दस तक की गिनती के लिए, है ना। कंसोल खोल लेते हैं और दस तक की गिनती के लिए मतलब एक्चुअली तेरह का टेबल लिखा था मैंने। और कुछ भी इसमें देखते हैं कि कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे कोई भी चीज, ठीक है। अब देखिए इसमें जो तीन पार्ट होते हैं इसको एक बार और समझेंगे अपन, ठीक है ना। सबको अलग अलग कर लेता हूं मैं। एक पार्ट ये हुआ, सेकेंड पार्ट ये हुआ और थर्ड पार्ट अपना क्या हुआ जी, ठीक है ना। तो फर्स्ट पार्ट में अपना क्या आता है कि हम एक वेरिएबल लेते हैं। अब यहाँ मैंने आई लिया है, तो मोस्ट कॉमनली जब आप फॉर लूप लोगे ना, जैसे यहाँ से फॉर लूप आपने लिया भी, तो एक्चुअली वो क्या रिप्रेजेंट करता है, ज्यादातर यूज होगा इंडेक्स के लिए, और इंडेक्स का शॉर्ट फॉर्म हमने क्या किया है, आई यूज किया है। आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं यहाँ और किसी भी नाम का वेरिएबल ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हमने क्या किया, यूज किया है आई। कॉमनली जो डेवलपर होते हैं वो आई यूज करते हैं, आई जे के एल इन इसके लिए, फॉर लूप के लिए, ठीक है ना। तो फर्स्ट में क्या किया है, हमको स्टार्टिंग वैल्यू देनी पड़ती है कि जो लूप में आई की वैल्यू हो वो क्या हो, वन हो। तो स्टार्टिंग वैल्यू हमको देनी होती है यहाँ पर, ठीक। फिर सेकंड में क्या होता है, कंडीशन होती है कि ये लूप कब तक चलेगा। तो जब तक ये लूप की वैल्यू, मतलब इसकी वैल्यू जो कंडीशन अपन ने दे रहे हैं ये फॉल्स नहीं होती, तब तक ये क्या करता है, लूप को चलता रहेगा। अगर इसमें कोई ऐसी कंडीशन दे देते हैं जो कभी फॉल्स नहीं होगी, वो क्या होगा, हमेशा चलता रहेगा। फिर थर्ड में है कि आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करना है या डिक्रीमेंट करना है। मींस अगर हमको लूप चलाना है तो क्या होगा कि कब तक चलाना है, कि, कितनी बार चलाना है, वो यहाँ से भी डिसाइड होगा। मतलब इसको हम इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे। इसमें कई सारे ऑपरेटर लगा सकते हो, जैसे हम लोगों ने पढ़ा था क्या क्या, जैसे आई प्लस प्लस एक तो होता है इंक्रीमेंट, आई माइनस माइनस ये पढ़ा था, ठीक। फिर प्लस इक्वल टू, I plus equal to ten या पांच या एक, ये पढ़ा था अपन ने। आई मल्टीप्लाई इक्वल टू जो भी आपको मल्टीप्लिकेशन करना है उसके लिए, है ना। यहाँ डिवाइड लिख सकते हैं, परसेंटेज का साइन दे सकते हैं। तो जो भी ऑपरेटर आपने पढ़ा था कैलकुलेशन के लिए वो हम क्या है अप्लाई कर सकते हैं किसमें, लास्ट में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट वाले नंबर में। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं गूगल में अपने को क्या मिलता है फॉर लूप, लूप, ठीक। देखो तो इसमें क्या है कि देखो पहले क्या होता है, इनिशलाइजेशन होता है कि पहले अपन वेरिएबल को इनिशलाइज करते हैं। तीन इसमें मतलब तीन पैरामीटर इसमें देते हैं अपन, तो फॉर लूप का इस तरह से वर्क करता है तीनों चीजें। ये समझ में आ गई। चलिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर जैसे मेरे को मान लीजिए एक से लेके एक हजार तक की गिनती को प्रिंट करना है और सौ सौ के स्टेप में अपने को करना है, तो क्या करेंगे, हर बार कितना इंक्रीज करेंगे, हंड्रेड इंक्रीज करेंगे। तो i plus equal to hundred, ठीक है ना। और हमने क्या किया है, आई की वैल्यू को प्रिंट किया है लॉग में। चलिए देखते हैं, यहाँ शुरू कर लेते हैं जीरो से। रिफ्रेश किया मैंने, देखिए तो पहले क्या हुआ, उसने जीरो को प्रिंट किया क्योंकि आई की वैल्यू सबसे पहले जीरो थी, फिर hundred, two hundred, three hundred, four hundred up to, क्योंकि यहाँ लेस देन और इक्वल टू लगा है। अगर सिर्फ लेस देन लगा होता तो कहाँ तक ये प्रिंट करता, सिर्फ नौ सौ तक प्रिंट करता। ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम आएगी ना तो आप लोग डिस्कस कर लेंगे अभी के केस में, अभी अभी डिस्कस कर लेंगे कि क्या इसमें आपको प्रॉब्लम है या आपसे इसमें कुछ नहीं बन रहा है। ठीक है, फिर यहाँ वेरिएबल कुछ भी ले सकते हैं, आपको तो नंबर लेना है तो हर जगह क्या होगा, उसी में कंडीशन अपन चेक कराएंगे। तो वेरिएबल अपन ने इनिशियलाइज कर दिया है तो उसी में वही सेम वेरिएबल अपन हर जगह लेंगे, यहाँ नंबर ही प्रिंट कराएंगे। ठीक, ये देखिए ये हो गया। ठीक है ना, एक बार और समझते हैं कि इनिशियलाइज किए अपन क्या है वन से, तो फिर उसने कंडीशन चेक करी क्या वन जो है वो एक हजार से छोटा या बराबर है, हाँ है, तो वो लूप पे अंदर गया। फिर क्या किया उसने, साथ में नंबर का मल्टीप्लीकेशन कर दिया टेन से, ठीक है ना। तो पहली बार में वो मल्टीप्लीकेशन नहीं करता है, जब अगली बार लूप चल के आएगा तब वो मल्टीप्लीकेशन करेगा। ये समझने वाली बात है अपने को, ठीक। अब इसके कुछ यूज देख लेते हैं। एरे के साथ अपने को लूपिंग देखनी है तो वो देख लेते हैं कैसे एरे के साथ लूपिंग देखेंगे। जैसे एक बना दिया अपन ने variable let array variable equal to, इसमें मैंने क्या किया है मल्टीप्लिके मतलब मल्टीपल नाम दूंगा मैं, स्ट्रिंग दूंगा। ये देखिए अपना क्या हो गया, एक एरे बन गया। इसको मैं थोड़ा इंटर मार देता हूँ, इंटर से कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कोड में यहाँ इंटर कर सकते हैं। जब ये सेमी कॉलन एंड होगा तभी वो समझेगा कि ये लाइन का जो सिंटेक्स है वो खत्म हुआ, ठीक है। अब इसको हमको हर वैल्यू को इसमें इसको प्रिंट करानी है यूजिंग फॉर लूप। तो कैसे करेंगे, यहाँ फॉर लूप लगाएंगे। देखिए फॉर लूप जैसे ही आप इसमें करोगे तो क्या होगा, ये लेट इंडेक्स वो क्या करता है, एक वेरिएबल लेता है इंडेक्स। अब इसको आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो। तो इसमें का क्या कर दिया मैंने, आई आई कर दिया इसको, ठीक है। फिर उसने शुरू में क्या है, जीरो इनिशियलाइज किया है, क्योंकि कोई भी जो एरे होता है, एक्चुअली फॉर लूप का यूज क्यों, एरे को लूप मतलब एरे की वैल्यू को प्रिंट करने के लिए ही यूज किया जाता है। तो इसलिए ये बाय डिफॉल्ट सिंटेक्स अपना वीएस कोड जो है, विजुअल स्टूडियो कोड, वो बना के रखता है, है ना। तो जब भी आप फॉर लूप सजेशन से उठाएंगे तो वो क्या करेगा, इस तरह से आपको एरे पहले से इस तरह का लूप और कंडीशन सब बना के दे देगा, ठीक। तो आई की वैल्यू जीरो से इनिशियलाइज किया है, क्योंकि जो अपना इंडेक्स होता है किसी भी एरे का, तो वो कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक ना। तो अपन ने क्या किया है, जीरो से स्टार्ट कर दिया है। फिर आई, इसमें एरे की लेंथ, तो अभी अपने एरे का जो वेरिएबल का नाम है वो क्या है, एरे वी ए आर है। तो यहाँ क्या करेंगे, उसको वेरिएबल का नाम दे देंगे। फिर उसकी लेंथ चेक करेगा कि क्या वो आई से छोटा है, मतलब कंडीशन कब तक चलाएगा, जब तक आई की इंडेक्स की जो वैल्यू है वो इससे छोटी नहीं मिलती है, मतलब एरे का जो लेंथ है उससे छोटी नहीं मिलती है। बराबर यहाँ नहीं लिख सकते, क्यों, क्योंकि आई की वैल्यू जो लेंथ होती है, लेंथ यहाँ का किसी भी एरे का, वो क्या होता है, एक ज्यादा होता है लास्ट इंडेक्स वाली जो वैल्यू का इंडेक्स होता है उससे एक ज्यादा होगा। जैसे इसमें कितने वैल्यू है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, नौ लेंथ है, मतलब इसकी लेंथ कितनी है, नौ है। और इसका जो लास्ट इंडेक्स होगा वो क्या होगा, आठ होगा, क्योंकि वो जीरो से स्टार्ट हुआ, ठीक ना। तो हमेशा यहाँ क्या लिखेंगे, I is less than array की जो लेंथ होगी वो उससे आई हमेशा छोटा रहेगा। फिर इसको क्या कर दिया है, आई को प्लस प्लस कर दिया।
ठीक, फिर यहाँ एलिमेंट को निकाला है उसने, ठीक है ना, कॉन्स्ट का यूज करके यहाँ वेरिएबल को हम डायरेक्ट यहाँ प्रिंट करते हैं। तो क्या लिखेंगे, कंसोल डॉट लॉग, ठीक, यहाँ इंडेक्स भी लिख देते हैं। तो बैक टिक वाला जो ऑपरेटर है वो अपन यूज किए यहाँ, ठीक। इसमें क्या है कि एक साथ अपन प्रिंट भी कर सकते हैं, तो उसको भी यूज करते जाएंगे धीरे धीरे, ठीक है ना। इंडेक्स ऑफ, अब वैल्यू क्या है इसमें, अपने को वैल्यू कैसे निकलेगी, पहले एंड निकालेंगे, फिर यहाँ ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ क्या लिखेंगे, एरे वी ए आर, ठीक है ना। फिर यहाँ देंगे आई की वैल्यू, इंडेक्स ऑफ वैल्यू, ये जो भी वैल्यू है इज, फिर यहाँ एंड परसेंट का साइन, सॉरी डॉलर का साइन और आई, ठीक। इसका मतलब क्या हुआ कि ये क्या करेगा, आई अभी जीरो है तो अपना जो एरे है उसका जीरो इंडेक्स की वैल्यू को प्रिंट करेगा, ठीक है ना। आई की वैल्यू भी मैं यहाँ प्रिंट कराता जाता हूँ, तो उससे क्या है कि अपने को पता चल जाएगा कि उसमें वैल्यू कौन सी है और उसमें उसका इंडेक्स क्या है। चलिए प्रिंट करते हैं। देखिए इंडेक्स ऑफ विवेक, जो विवेक है वो उसका इंडेक्स क्या है, जीरो है। इंडेक्स ऑफ राजेश वन, ऐसे ही कहाँ तक गया है, जो अपना लास्ट वैल्यू है सतानंद, उसकी जो इंडेक्स है कहाँ तक है, आठ है। और टोटल जो अपनी लेंथ होगी वो कितनी होगी, नौ होगी। तो इस तरह से अपन वैल्यू को प्रिंट करा सकते हैं, मतलब एरे की जितनी भी वैल्यू है उसको बाहर निकाल सकते हैं लूप से और उसको प्रिंट करा सकते हैं। तो डायरेक्ट यहाँ ये भी लिख सकते हैं एरे वी ए आर और आई, ठीक। तो ये देखिए उसने क्या है, वैल्यू को प्रिंट कर दिए। अब मान लीजिए मेरे को वैल्यू को डिसेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट करना है, मतलब पहले सतानंद और फिर विवेक, तो उसको कैसे यूज करेंगे। तो अब अपने को एरे की लेंथ क्या है, पहले तो मेरे को एरे की लेंथ पता है, तो मैं क्या करूंगा, आठ से वो प्रिंट करेगा, ठीक है। और क्या करेगा, जब तक आई की वैल्यू जीरो नहीं हो जाती, ग्रेटर देन, आई की वैल्यू ग्रेटर देन और जीरो रहती है, तब तक वो क्या है, हमारी कंडीशन ट्रू करता रहेगा। और यहाँ आई को अपन क्या करेंगे, माइनस करते रहेंगे। अब देखिए तो सबसे पहले उसने सतानंद को प्रिंट किया। अब देखिए यहाँ क्या है कि उसने विवेक को प्रिंट नहीं किया, क्यों, कंडीशन देखिए अपनी, आई की वैल्यू जीरो से बड़ी हो तो जीरो जब आता है तो वो क्या होता है, बराबर हो जाता है, तो बड़ी वाला वो क्या है, चेक करेगा कि बड़ी होनी चाहिए, बराबर नहीं, बराबर और बड़े में अंतर होता है। तो अब क्या है कि मैंने बराबर का भी साइन लगा दिया, तो अब क्या करेगा वो विवेक को भी प्रिंट करेगा। तो ऐसे ही हमको डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर एरे की वैल्यू को प्रिंट करना है तो हम कर सकते हैं। लेंथ प्रॉपर्टी का यूज किए बिना उसका कंडीशन बताइए। अब देखिए क्या है, लेंथ का यूज क्यों करते हैं वो देख लीजिएगा आप। इसलिए क्योंकि जो एरे होता है उसका हमको पता ही नहीं रहता कि वो कितना बड़ा आएगा। जैसे मान लीजिए कि कुछ रिकॉर्ड अपने सर्वर से आ रहे हैं जिसमें कि स्टूडेंट के नाम है। अब क्या है कि हमको पता नहीं रहता है कि उसकी, उसमें कितने रिकॉर्ड आएंगे, ठीक है ना। तो अगर हमको पता है कि इसमें हमेशा आठ रिकॉर्ड ही आएंगे तो खुद से कंडीशन लगा दो। जैसे मेरे को एक से लेके, अब इसमें देखिए मैंने एरे की लेंथ का नहीं लगाया कंडीशन, ठीक ना। तो ऐसे भी लगा सकते हैं, आपको लेंथ पता होनी चाहिए कि कितनी लेंथ है। तो मैं, मेरे को पता था कि आठ है लेंथ, है ना। तो यहाँ क्या करेंगे, अगर आपको लेंथ से लगाना है तो क्या लिखेंगे, एरे डॉट ये ये अपने वेरिएबल का नाम डॉट लेंथ, ठीक, और इसमें माइनस वन कर देंगे क्योंकि जो इनिशियल वैल्यू होती है अपनी एरे की, जो लेंथ, जो लास्ट इंडेक्स होता है वो हमेशा लेंथ से एक कम रहता है, तो सेम आपको आउटपुट देगा, ठीक। अब बिना आपको अगर बिना लेंथ प्रॉपर्टी के यूज करना है तो आपको पता होना चाहिए कि कितनी इसमें वैल्यू है। तो गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सॉरी दो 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 तीन दो पाँच छः सात आठ नौ, नौ वैल्यू है। तो लेंथ कितनी होगी इसकी, नौ होगी, ठीक। तो जब आपको पता है कि लेंथ इसकी नौ है तो आपको इसकी वैल्यू प्रिंट कराना है, तो क्या लिखेंगे, फॉर लूप, ठीक। फॉर लूप अपने खुद से लिखते हैं, लेट आई मतलब इंडेक्स इक्वल टू जीरो से शुरू करेंगे, सेमी कॉलन लगाया, ठीक। आई जो अब अपने को फॉल्स कंडीशन यहाँ देनी कि फॉल्स कब होगी और या फिर अपने को ट्रू कब तक होगा। तो यहाँ कंडीशन अपने को देना है कि जैसे ही इसकी फॉल्स वैल्यू हो वो इसको बंद कर दे, मतलब लूप चलाना बंद कर दे, ठीक ना। तो आई लेस देन और इक्वल टू एट होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि इसका लास्ट इंडेक्स कितना निकलेगा, आठ निकलेगा। फिर सेमी कॉलन लगाए और आई प्लस प्लस, ठीक है, ये लूप हो गया अपना। अब अपने को एरे की वैल्यू को प्रिंट करना है, तो क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग ये पूरा लाइन लिख देता हूँ, यही तो है। इसमें भी क्या करेगा, वो सारी वैल्यू को प्रिंट कर देगा, विवेक से लेके सतानंद तक। अब लेंथ का क्यों लेते हैं दीपचंद, क्योंकि अपने को पता नहीं रहता, अभी तो मैंने हाथ से लिखा है, ठीक है ना। अब सर्वर से कोई वैल्यू आएगी तो उसमें तीन है या तीन सौ है, अपने को नहीं पता, तो क्या होगा, अपने को एक जनरलाइज फॉर्म में दिखाना पड़ेगा। एक जनरलाइज फॉर्म में फॉर्मूला रखते हैं हमेशा कि कोई भी कितनी भी वैल्यू हो वो हैंडल कर ले। चलिए छोड़ते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए इस तरह का अपने को कार्ड बनाना है एच टी एम एल में, इस तरह को आपको कार्ड बनाना है, जैसे दो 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 करके ये अपना कॉलम डी सिक्स लिया होगा, कॉलम डी सिक्स सिक्स में इसको डिवाइड किया है, ठीक ना, दोनों कार्ड को, है ना। तो अब अपने को पता नहीं है कि लास्ट में कितनी वैल्यू आएंगी, इसमें गिनते बैठे रहेंगे क्या, एक एक दो तीन चार पाँच छह, ये पूरे कितनी वैल्यू आएंगी। अब वो आ रही है, मान लीजिए सर्वर से आ रही है, कहीं और से आ रही है, ठीक ना। इस तरह से अपन ने मान लीजिए दे दिया। यहाँ मैं क्या करता हूँ, कॉमा लगाया, ठीक, कॉपी किया और यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक। अब मेरे को वैल्यू को प्रिंट करानी, तो अब दीपचंद के केस में क्या होगा कि अपने लिख गिनते बैठे रहो कि इसमें कितनी वैल्यू है, ये यहाँ तक गिनते बैठे रहो, या फिर डायरेक्ट एक जनरलाइज फॉर्मूला होता है लेंथ निकालने का, जनरलाइज फॉर्मूला होता है लेंथ निकालने का, अपने पास एट्रीब्यूट दिया है तो अब कैसे निकालेंगे, तो यहाँ लिखेंगे जो एरे का वेरिएबल है अपना एरे वी ए आर और डॉट लेंथ, और उससे क्या होना चाहिए, हमेशा छोटा होना चाहिए, ठीक, आई प्लस प्लस। अब ये क्या करेगा, उसकी वैल्यू को निकाल के दे देगा, कितनी भी वैल्यू है अपने पास, ये देखिए कितनी भी वैल्यू है वो निकाल के दे रहा, ठीक। तो जब अपने को पता नहीं होता है एरे में क्या है, हमेशा मैं बता रहा हूं कि बहुत रेयर केस होगा जब अपने को वैल्यू पता होगी कि कितनी वैल्यू है उसमें। बाकी अगर मान लीजिए आपने कोई एक एरे बनाया और ऐसी वैल्यू जब निकालते हो जो उसमें है ही नहीं, मतलब ऐसी इंडेक्स की वैल्यू निकालोगे जो उसमें है ही नहीं, तो वो क्या रिटर्न करता है, अनडिफाइंड रिटर्न करेगा, तो हमारा पूरा कोड ही फैल जाएगा उस केस में, ठीक है। मान लीजिए इसमें क्या करता हूं मैं, ऐसे नॉर्मली देख लेते हैं, इसको फॉर लूप को बंद किए, और जब अपन लिखते थे कंसोल डॉट लॉग और किसी एरे का ऐसा इंडेक्स निकालते थे जो उसमें है ही नहीं, ये वाला इंडेक्स की वैल्यू अभी है नहीं क्योंकि ज्यादा इसमें वैल्यू है नहीं, तो हमको पता है कि ये नहीं होगा। तो क्या करता था वो रिटर्न, अनडिफाइंड रिटर्न करता था। तो ऐसे तो हमारा कोड ही फैल जाएगा, है ना। तो क्या करते हैं, हमेशा लेंथ वाली जो प्रॉपर्टी है उसको यूज करें जब भी एरे को अपने को इटरेट करना हो। चलिए अगला क्विज देखते हैं। एक टीचर था, अपनी जो स्कूल की जो अपनी सिटिंग अरेंजमेंट देखते हैं एक एग्जांपल के लिए कि मान लीजिए कि बेंच है, एक क्लासरूम है, क्लासरूम में बेंच है, तो क्या किस तरह से बेंच होगा, एक कॉमा दो कॉमा तीन, ठीक है ना। मान लीजिए तीन तीन की बेंच है, उसके बाद चौथा पांचवा छठवां स्टूडेंट बैठेगा, या फिर चार चार का है तो यहाँ आ जाएगा चार और पांच, छठवां लड़का, सातवां, आठवां, ठीक। ऐसे ही इन अपना नौ दस ग्यारह बारह, ठीक ना। मान लीजिए उसमें बारह पंद्रह लड़के हैं जो इस तरह के सिटिंग अरेंजमेंट में बैठे हुए हैं, बेंच में बैठे हुए हैं, है ना। तो उसको मान लीजिए अपने को एरे में वो दिया हुआ है, तो किस तरह से, जैसे मान लीजिए यहाँ let sitting in sorry class equal to sitting in class. अब ये इक्वल टू में कैसे बैठे हुए हैं, तो एक एरे है इस तरह अपना कि जो पहली रो है उसमें चार लड़के बैठे हुए हैं। पहले लड़के का नाम है राजेश, दूसरे लड़के का नाम है विनोद, तीसरे लड़के का नाम है निशांत, ठीक। ये हो गई, मान लीजिए तीन बैठे हैं, दूसरे में चार लोग बैठे हैं, तो राकेश, हरी, रोहित लिख देता हूँ, रोहित, हरी और श्याम, ये दूसरी रो हुई। तीसरी रो में राम और कविता, कुछ लड़कियां भी हैं, और दिनेश, मंगल, इस तरह से है। मान लीजिए चौथी रो में दो लोग बैठे हैं, कुसुम और विवेक। ठीक, इस तरह का कुछ अपना सिटिंग अरेंजमेंट है क्लास का। अब मेरे को सारे जो क्लास में लड़के हैं उनकी वैल्यू को प्रिंट करना, तो कैसे प्रिंट करेंगे बताइए। सबसे पहले तो अपन क्या करेंगे कि एक लूप लगाएंगे, फॉर फॉर लूप लगाया, ठीक है ना। अब इसमें इंडेक्स दे रहा है तो इंडेक्स ही रहने देते हैं, और यहाँ जो अपना वेरिएबल का नाम है वहां सिर्फ अपन क्या लिख देते हैं, सिटिंग इन क्लास, ठीक। बाकी सब कुछ तो अपना सेम ही है। और ये जो एलिमेंट है इसको कंसोल डॉट लॉग लिख देते हैं। इतना जब अपने को लिख के दिया ही है तो क्यों उसमें छेड़खानी करें, एलिमेंट है ना, वो एलिमेंट को एक वेरिएबल में ले लिया। अब चलिए प्रिंट करते हैं। अब क्या हुआ, जैसे इसमें पहली रो में कितने लोग बैठे थे, राजेश, विनोद, निशांत, राकेश, ये पहली रो का है, ये दूसरी रो का है, ये तीसरी रो का है, ये चौथी रो का। यहाँ जो तीन चार लिखे हैं ये काउंट लिखे हैं कि इसका जो टोटल कितने लोग हैं इसमें, है ना, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। तो ये पहली रो का दे दिया, दूसरी रो का दे दिया, तीसरी रो का दिया। अब क्या होगा कि चलिए हमको सबके नाम निकालना है, तो क्या होगा, एक और लूप लगाना पड़ेगा, है ना। ये हुआ पहला लूप अपना, इसमें एक और लूप लगाना पड़ेगा, तो फॉर लूप फिर से लिखे। अब ये इंडेक्स, इंडेक्स वाला जो वेरिएबल है वो अपन पहले दे चुके हैं, इसलिए क्या होता है, मैं इसमें क्या लिख देता हूँ, इंडेक्स वन या फिर सॉरी इंडेक्स वन, या फिर मैं इसको डिलीट करके डायरेक्ट जे लिख देता हूँ, ठीक। अब क्या होता है, अगला जो हमको एरे मिलेगा वो क्या मिलेगा, ये एलिमेंट मिलेगा, उसकी लेंथ निकालनी पड़ेगी अपने को, है ना, और वो इटरेट होगा। अब अपने को नया एलिमेंट मिलेगा तो इसका भी वेरिएबल का नाम लिख लेते हैं अपन, एलिमेंट वन कर देते हैं। अब कंसोल डॉट लॉग लिखे एलिमेंट वन, ठीक। देखिए कैसे प्रिंट करेगा value, array is not defined. अब एरे कहाँ लिखा है, ये लिखा है, तो यहाँ क्या होगा, एलिमेंट, ठीक है। पहला जो रो हुआ उसका जो एरे है, ये जो कंसोल लॉग हुआ, ये पहली बार में जो चला है डेटा उसका आया है, ठीक है ना। उसके बाद उसने तीनों नाम को प्रिंट किया है, फिर उसने एरे का एक वैल्यू दिया है जिसमें चार लोग थे तो चारों के नाम प्रिंट किया है।
फिर उसने चार लोगों के नाम दिया, फिर चारों के प्रिंट किया है। ऐसे ही फिर लास्ट में अपने दो है तो दो को प्रिंट किया है, ठीक है ना। फंक्शनैलिटी देखो क्या होता है इसमें। मैंने क्या किया है कि एक लूप के अंदर दूसरे लूप को रन किया है, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे इसको अभी एरे के फॉर्म में देखा है अपन ने, इसको बिना एरे का देख लेते हैं तो क्या है, एक क्या करते हैं अपन, आ, लूप लगाते हैं फॉर, और ठीक इसमें दे देते हैं आई, और ये इसमें कितनी दस तक की वैल्यू को अपन प्रिंट कराते हैं। इसमें i is less than और इक्वल टू टेन, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें console dot log, console dot log, इसमें क्या करते हैं, आई की वैल्यू को प्रिंट कराते हैं। तो आई की वैल्यू को हमने प्रिंट कराया। चलिए इसको चला के देखते हैं। रिलोड किया मैंने तो ये दस तक की वैल्यू को प्रिंट किया। फिर इसके अंदर भी मैं एक फॉर लूप लगा सकता हूँ, वेरिएबल लेकिन दूसरा रखेंगे। यहाँ मैंने क्या कर दिया है, जे वेरिएबल रख दिया, जे वेरिएबल रखा है। इसमें ऊपर वाले में आई था, इसमें जे रखा है। इसको भी मैं क्या करता हूँ, दस तक की वैल्यू को मैं प्रिंट करा देता हूँ, और ये जे है, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है ना। यहाँ लिख देता हूँ थोड़ा सा स्पेस देके जे की वैल्यू। इसके अंदर भी अपने को कोई लूप देना है वो भी दे सकते हैं, ठीक ना। लेकिन इसको पहले प्रिंट कराते हैं, ये कैसे वर्क करेगा ये देख लेते हैं। जे की वैल्यू जीरो और ये देख, ये एक्चुअली एक ही वैल्यू को प्रिंट किया है इसलिए शायद सही से नहीं आ रहा है। हाँ ये सॉरी, इसमें जे की वैल्यू को अपन ने प्रिंट ही नहीं किया, कॉमा कर देते हैं जे, सॉरी इसको ऐसे कर लेते हैं प्लस। देखिए इसको एक बार फंक्शनैलिटी अपन देख, देखते हैं कि कैसे वर्क करता है। देखिए पहले क्या होगा कि पहले लूप चला तो आई की वैल्यू कितनी हुई, जीरो। ये आई की वैल्यू है, इधर वाली आई की वैल्यू, ठीक ना, उसकी वैल्यू जीरो हुई। फिर उसने क्या किया कि आई की वैल्यू को प्रिंट कराया, फिर उसको एक लूप मिल गया है, उसके अंदर कोड के अंदर एक लूप मिल गया है। तो वो क्या करा है कि उस लूप को अब रन करेगा। तो पहले आई के लिए, i इक्वल टू जीरो के लिए वो पूरे लूप को एक बार रन करेगा, कहाँ तक, दस बार रन करेगा। तो क्या किया, i इक्वल टू जीरो के लिए उसने पूरे लूप को एक बार रन किया है। फिर आई की वैल्यू एक इंक्रीज किया, फिर उसने पूरे लूप को एक बार रन किया है। I इक्वल टू टू हुई, मतलब इसकी वैल्यू फिर प्लस वन हुई, तो फिर उसने दस बार एक लूप को, अंदर वाले लूप को रन किया है। मेरे कहने का मतलब ये है कि फॉर लूप के पहली एक दो बातें हैं कि फॉर लूप के अंदर क्या है कि हम कितना भी बड़ा कोड लिख सकते हैं, वो हर बार रिपीट करेगा जब तक कि कंडीशन ट्रू नहीं हो, ट्रू होती है, ठीक है ना। सेकंड, हम लूप के अंदर लूप को भी रख सकते हैं, तो इससे क्या होगा फायदा कि वो ऊपर वाला लूप रन करेगा, फिर अंदर वाला लूप रन करेगा, और जब तक वो खत्म नहीं हो जाएगा वो पहले वाले लूप से, अंदर वाले लूप से बाहर नहीं निकलेगा। मींस अगर हम यहाँ कोई ऐसी कंडीशन दे देते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ मैंने क्या कर दिया हंड्रेड, तो क्या करेगा, पहले एक बार इसको रन करेगा, फिर सौ बार इसको रन करेगा। ये नॉर्मल फंक्शनैलिटी है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, नॉर्मल है। ये क्या किया कि जीरो के लिए पहले सौ बार रन करेगा, है ना, फिर वन के लिए सौ बार रन करेगा, जीरो के लिए वन रन करेगा, ऐसे ही दस तक के लिए क्या करेगा, वो लूप को रन करता जाएगा, ठीक। तो सेम कॉन्सेप्ट अपन ने क्या किया है, एरे के लिए अप्लाई किया है। एरे में क्या किया है कि इंडेक्स जो है, पहले वाले जो अपना इंडेक्स है, जो एरे है, ये इस, ये क्या है, मल्टी डायमेंशनल एरे है। मींस कि ये एरे के एरे, एरे के अंदर एक नया एरे लिस्टेड है, ठीक है ना। तो अपने को पता है कि क्या है कि एरे के अंदर इसमें एरे है, ठीक। तो क्या करेंगे, अपना पहला जो अपना लूप चलेगा वो इस एरे को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक ना। ये वैल्यू अपने को रिप्रेजेंट करेगा और वो अपने को लॉक करा के देगा, जैसे कि ये करा रहा है, ठीक। फिर उसके बाद हमको इनकी वैल्यू निकालनी है, तो क्या करेंगे अपन, एलिमेंट को निकालेंगे, उसकी अगला एक लूप लगाएंगे और क्या करेंगे, इसकी लेंथ को देखेंगे और इसकी वैल्यू को एक एक करके निकालेंगे, है ना। तो ये क्या है, ठीक ना। तो हमने अभी तक क्या देखा था कि लूप में, लूप के अंदर क्या है कि अपन ने एक और लूप लगाया था, इसके अंदर भी अपन लगा सकते हैं। तो ये किस तरह की वैल्यू को अपने को प्रिंट करने के लिए होता है कि कोई भी, जैसे मान लीजिए आपको एरे के अंदर कोई दूसरा एरे दिया है, चलिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं, उसके थ्रू समझ में आएगा आपको, है ना। एक और देख लेते हैं, जैसे इस तरह की वैल्यू आपको नॉर्मली मिलेगी, जैसे let user list list equal to एक एरे हुआ अपना, ठीक। इसमें पहला ऑब्जेक्ट हुआ फर्स्ट नेम, ठीक, सताना।
last name equal to equal to नहीं होता है इसमें, जब ऑब्जेक्ट के फॉर्म में देंगे तो इसमें कॉलन साइन आएगा, ठीक है ना। मैं इक्वल टू बोल देता हूँ लेकिन आप कॉलन साइन लगाएंगे, ठीक। ये पहला जो एलिमेंट हुआ। दूसरा एलिमेंट अपना ये हुआ, फर्स्ट नेम में मान लो दीप लिखा है, चलो ठीक। तीसरा है, अब ये कितने हैं हमको पता नहीं है, ठीक है ना, तो वो थोड़ी गिनती अपन इग्नोर करेंगे। फर्स्ट नेम सूर्यकांत शुक्ला, एक और लेते हैं रावेंद्र, ठीक है। ये अपनी क्या है कि यूजर की कुछ लिस्ट है। अब इसमें बहुत सारी और प्रॉपर्टी हो जा सकती हैं, जैसे एज हो गई, date of birth, city, address, बहुत सारी और प्रॉपर्टी। तो अभी अपन दो से देखते हैं, एग्जाम्पल अभी समझ रहे हैं, ठीक है ना। तो अब अपन को क्या है कि फर्स्ट नेम लास्ट नेम दोनों को जोड़ के अपने को दिखाना है सारे वेरिएबल का नाम। तो क्या करेंगे, फॉर लूप लगाएंगे, ठीक है ना। इंडेक्स आई दे दिया है वैल्यू का नाम। अब एरे का नाम कितना है, क्या है अपना, यूजर लिस्ट। यूजर लिस्ट अपना क्या है, एरे का नाम है, उसकी लेंथ चेक करेगा, ठीक। अब ये क्या करेगा, इसका पहला ऑब्जेक्ट देगा, देख लेते हैं कि किस तरह की वैल्यू अपना देता है, एलिमेंट में आएगा, ठीक। तो कंसोल डॉट लॉग एलिमेंट को क्या कर लेते हैं अपन, प्रिंट कर लेते हैं, ठीक। तो ये क्या दिया है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम का ऑब्जेक्ट दे दिया है। चार अपने पास ऑब्जेक्ट थे तो चार ऑब्जेक्ट इसने रिटर्न कर दिया है। अब अपने को क्या है कि फर्स्ट नेम लास्ट नेम दोनों साथ में प्रिंट करना है, तो वही बैक टिक वाला अपन क्या है कि यूज करेंगे। इसको क्या बोलते हैं, जावास्क्रिप्ट लिटरल्स, है ना, स्ट्रिंग लिटरल्स बोलते हैं। तो इसमें यूज करेंगे। तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम को दोनों को जोड़ना है, तो क्या लिखूंगा मैं, एलिमेंट, फिर आई तो लगाएंगे ही, एलिमेंट को पहले अपन इस ब्रैकेट में लेते हैं और यहाँ डॉलर का साइन, एलिमेंट का I dot name, sorry first name यह हुआ, और स्पेस लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे लास्ट नेम, लास्ट नेम, ठीक। अब ये देखिए इसको अपन प्रिंट करते हैं, can not read property of first name and last name. अब वो प्रॉपर्टी को उसने रीड नहीं किया है, सॉरी एलिमेंट ही आएगा ना, तो इसमें एलिमेंट डॉट फर्स्ट नेम आ जाएगा डायरेक्ट, है ना, क्योंकि इंडेक्स वाला लग के तो पहले ही अपन ने स्टोर करा लिया है कि वो पहले इंडेक्स की वैल्यू को सेव कराएगा। तो एलिमेंट डॉट फर्स्ट नेम और एलिमेंट डॉट लास्ट नेम।
ठीक, रिलोड करिए, देखिए सतानंद तिवारी, दीपचंद, सूर्यकांत शुक्ला, कुशवाहा। अब इसमें कुछ मल्टीप्लिकेशन करना है अपने को, तो ये क्या कर दिया आपने, टू अपर केस। मेरे को कैपिटल लेटर में फर्स्ट नेम चाहिए, इसमें मैंने लगा दिया, देखिए सतानंद अपर केस हो गया। अपने को लास्ट नेम में, में भी अपर केस चाहिए, तो ये क्या हो गया, टू अपर केस, इसको भी कर देते हैं। तो ये देखिए पूरा नाम उसने क्या किया है कि अपर केस में कर दिया। तो इस तरह के बहुत सारे अपने को यूज करने को मिलेंगे। ठीक, चलिए एक और लूप देख लेते हैं। इसमें किसी को अगर अभी भी परेशानी है फॉर लूप में तो बता दीजिए, फॉर लूप एक दो और एग्जांपल देख लेते हैं अपन, या समझ में आ गया है हाँ ना बोलिए, तो अपन नेक्स्ट लूप में चलते हैं। नेक्स्ट लूप इससे ज्यादा इजी है थोड़ा सा, और एक आध एग्जांपल ले लेंगे अगर कुछ समझ में नहीं आया था। ठीक है ना, राबेंद्र एक और एग्जांपल ले लेते हैं। राबेंद्र बोला है एक और एग्जांपल, तो बिल्कुल लेंगे। ठीक है ना, एक और एग्जांपल में यही तो करेंगे अपन। चलिए एक और एग्जांपल में क्या करते हैं कि सारे मैं एक से लेकर सौ तक की जितनी भी सम संख्याएं हैं उसको क्या है प्रिंट कराते हैं अपन। तो कैसे कराएंगे, फॉर लूप लेंगे, ठीक ना, इन यहाँ वेरिएबल का नाम लेंगे, एक से लेके अपने को जितनी भी सम संख्याएं हैं उसको प्रिंट कराना। तो यहाँ आई इक्वल टू क्या करेंगे, वन लेंगे, कहाँ तक की, सौ तक की, लेस देन और equal to hundred, I plus plus, ठीक, इसको हटा देते हैं, कंसोल डॉट लॉग। अभी प्रिंट करा के देखते हैं कि ये क्या प्रिंट करता है, फिर उसके बाद कंडीशन अपन अप्लाई करेंगे। कंसोल डॉट लॉग लिखना था, सॉरी लॉग। तो वो क्या कर दिया है, सारी वैल्यू को प्रिंट कर दिया। अब अपने को सिर्फ सम संख्या चाहिए, तो सम संख्या कैसे आएगी, वन नहीं आएगी, ठीक है ना, यहाँ जीरो लिखते हैं, जीरो से शुरू करते हैं। तो क्या है, एक एक छोड़ के आएगी, ठीक। तो यहाँ क्या लिखेंगे, i plus equal to two. तो अब दे <coughs> I am sorry, तो ये क्या करेगा, आई में जीरो में डायरेक्ट क्या है, दो का प्लस करेगा, फिर जो दो आएगा उसको प्लस करेगा दो से, तो क्या होगा, सारी हमारी सम संख्याएं आएंगी, ठीक ना। तो दो से अपन यहाँ अगर शुरू करेंगे तो सारी अपने को जीरो नहीं देगा। यहाँ सम संख्या कहाँ से शुरू होती है, दो से शुरू होती है, तो दो अपन ने दिया, अब दो से जहां तक की वैल्यू अपने को प्रिंट करानी है, ये सम संख्या हो गई। विषम संख्या है तो पहली विषम संख्या कौन सी होती है, वन होती है। अब उसमें क्या है कि दो दो प्लस करते जाएंगे, तो ये क्या करेगा, सारी विषम संख्याओं को दे देगा। समझ में आ गया ये?
इस तरह से अपन क्या है कि वैल्यू को प्रिंट कर सकते हैं। ओके, चलिए अगला लूप पढ़ते हैं। अगला लूप जो है वो हमारा बहुत सिंपल सा लूप है, उसको बोलते हैं व्हाइल लूप। व्हाइल लूप होता है, ये क्या करता है कि इसके अंदर सिर्फ एक पैरामीटर लेता है, ठीक ना। व्हाइल लूप क्या करता है, एक पैरामीटर लेता है और वो क्या है, कंडीशन, कि उसको कहाँ तक चलाना है। तो मैंने क्या कर दिया है कि one is less than hundred, sorry one क्या वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल है, तो इसमें क्या करेंगे कि वेरिएबल जैसे ये क्या करता है, सिर्फ कंडीशन की डिमांड करता है, तो वेरिएबल आपको अपने को कंडीशन के पहले इनिशियलाइज करनी पड़ेगी। इसमें ये है सेम, आपको कंडीशन अगर उसी लूप में नहीं देना है, मतलब वेरिएबल भी सब इनिशियलाइज करना है, सब कुछ वहीं देना है, तो क्या करते हैं अपन इसको अब अलग अलग कर लेते हैं और उसमें व्हाइल लूप लगा देंगे। Let I equal to one, I की वैल्यू हंड्रेड से छोटी होगी तब तक चलेगा ये, ठीक है ना। फिर क्या करते हैं, आई की वैल्यू को एक प्लस प्लस कराते जाते हैं, ठीक। और यहाँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ आई की वैल्यू को अपन प्रिंट कराते हैं। क्या लिख रहा है, सॉरी आई, यहाँ आई, आई की वैल्यू लेस देन हंड्रेड होगी और आई प्लस प्लस करेगा। यहाँ कंसोल डॉट लॉग में मैंने क्या कर दिया है, आई लिख दिया। अब देखिए ये प्रिंट कर, कर रहा है, सेम वैल्यू प्रिंट कर रहा है, एक से लेके एक से लेके सौ तक की सारी गिनती ये प्रिंट कर रहा है। लेकिन देखिए इसमें क्या है कि दो से शुरू किया है इसने, क्यों, इसका भी रीजन समझेंगे अपन कि आई की वैल्यू अभी क्या है हमारी वन है। फिर उसने क्या किया, चेक किया कि क्या आई की वैल्यू हंड्रेड से छोटी है, तो उसने चेक किया हंड्रेड से छोटी है तो हाँ उसको ट्रू मिल गया, ठीक है ना। फिर उसने क्या किया है कि आई की वैल्यू को प्लस प्लस कर दिया है, एक प्लस कर दिया है, तो अब आई की वैल्यू कितनी हो गई, दो हो गई, और उसने आई की वैल्यू को प्रिंट कर दिया है। अब सेम कंसोल डॉट लॉग मैं इंक्रीमेंट के पहले लिख देता हूं, तो ये क्या करेगा, आई की वैल्यू को वन से प्रिंट करेगा, ठीक, ये हो गया। अब देखिए फॉर लूप और व्हाइल लूप में एक अंतर क्या है कि फॉर लूप में सारी चीजें अपन क्या करते थे कि एक साथ देते थे, इनिशियलाइज भी किए, कंडीशन भी दिए और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट अपने को करना है तो वो भी दे दिए। लेकिन व्हाइल लूप में ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ वो क्या कंडीशन के डिपेंड करता है, तो वेरिएबल अपने को पहले से लेना पड़ेगा और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कराना है तो उसके अंदर लिखना पड़ेगा अपने को, ठीक है ना। अब इसका यूज कहाँ कहाँ करते हैं अपन ये देख लीजिए, कुछ एक एग्जांपल देख लेते हैं।
कि एक हम गेम बनाते हैं जिसमें कि आपको हंड्रेड वैल्यू को गेस करना है। मान लीजिए मैंने एक वैल्यू को क्या कर दिया है, एक वैल्यू लिया है let I equal to hundred, ठीक। अब मैंने आपको बोला कि मैंने कौन सी वैल्यू एक सोच के रखी है वो आप बताइए, तो क्या लिखूंगा मैं, वाइल एक का क्या कर देता हूं, यहाँ प्रॉम्प्ट कर देता हूं, let value equal to prompt, आपसे यूजर से ले रहा हूं, गेस माई वैल्यू, ठीक। अब मैंने कंडीशन में दिया जब तक कि मेरी वैल्यू जो आपने इंटर किया है उसकी वैल्यू आई के बराबर नहीं हो जाती है तब तक ये जो वाइल लूप है तब तक ये चलता रहेगा, ठीक है ना। तो अब मैं क्या करता हूं, इस तरह की वैल्यू देता हूं, इसको दो बार अपन लिख लेते हैं। तो एक बार क्या करता है कि पहले लूप के पहले पूछेगा, ठीक, और फिर जब अपने को वैल्यू मिल जाएगी कंसोल डॉट लॉग, तब ये वैल्यू जो अपना वाइल लूप है उसको ब्रेक करेगा, मतलब बाहर आएगा उसको। यस you got it, ठीक है। तो रिफ्रेश करते हैं, गेस माई वैल्यू, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया, इंटर किया 45, you got it. आई की वैल्यू, जो वैल्यू मैंने दिया है वो आई के बराबर तो हुई ही नहीं, तो क्या हुआ है इसमें देखिए कंडीशन अपन क्या है, आई की वैल्यू बराबर तो हुई नहीं, तो क्या हुआ वो फॉल्स रिटर्न कर दिया, और फॉल्स जैसे ही रिटर्न कर किया तो वो उसने क्या किया है कि उसको बाहर फेंक दिया है। तो यहाँ क्या लिखूंगा मैं, नॉट इक्वल टू लिखूंगा, तब ये क्या है कि हर बार ये रन करता जाएगा, ठीक। हाँ मैं उसके बाद ही लिखा हूँ, ठीक है ना। तो लूप से बाहर कब निकलेगा, जब तक कि ये वैल्यू ट्रू फॉल्स नहीं होती, जो कंडीशन अपन ने दिया है वो फॉल्स नहीं होती तब तक वो बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है ना। अब क्या है कि मैं गेस करना चालू करता हूं, तो पहले मैंने दिया 45, फिर उसने पूछा कि नहीं 45 गलत वैल्यू है, फिर मैंने दिया 75, फिर गलत, 65 फिर गलत, 85 फिर गलत। लेकिन जैसे ही मैं 100 वैल्यू को दूंगा, पार्स डॉट इंट करना पड़ेगा शायद, P A R parse dot int, yes my value, हंड्रेड। अब ये क्या है, क्यों नहीं ले रहा है, चलिए देखते हैं। अपन इसको कंसोल डॉट लॉग कराते हैं। ये फॉल्स रिटर्न करना चाहिए अपने। तो रिफ्रेश तो कर लें पेज। देखिए ये फंस गया है लूप में, कुछ ना कुछ तो मैं गलती कर रहा हूँ इसलिए ये चल नहीं रहा। JS index open with Chrome, yes my value 100। ठीक, अब ये चला। शायद मैंने पहले इसको रिफ्रेश नहीं किया था इसलिए नहीं चल रहा था, बाकी है कुछ नहीं। कंसोल डॉट लॉग लगाते हैं और कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, गेस माई वैल्यू। तो मैं क्या करता हूँ, 45 देता हूँ। तो ये क्या करेगा, जब तक कि वैल्यू बराबर नहीं हो जाती 100 के, तब तक ये क्या करेगा, प्रिंट कराता रहेगा। अब ये वैल्यू कितनी है, सॉरी, तो ये फिर से वेरिएबल को इनिशियलाइज किया, सॉरी 100, फिर से रिफ्रेश करना पड़ेगा अपने को, क्लोज करके फिर ओपन करना पड़ेगा। ओपन विथ अड़तालीस हंड्रेड, ठीक, कंसोल खोल लेते हैं, यू गॉट इट। जब तक कि वैल्यू को क्या है कि हम 100 के बराबर नहीं देंगे, ये कंडीशन को फॉल्स नहीं करेंगे, तब तक वो चलता रहेगा। तो कोई भी वैल्यू मैं दूंगा तो वो नहीं लेगा जब तक कि मैं 100 नहीं दूंगा। तो जैसे ही मैं 100 वैल्यू देता हूँ वो क्या करेगा, लूप से बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। इसमें किसी को कोई क्वेश्चन हो, मेरे ख्याल से अभी तक मैंने कई सारी मिस्टेक की है तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो होंगे ही। चलिए एक और समझ लेते हैं कि जैसे मान लीजिए एक और एग्जांपल का, एक बार और, ठीक ना। व्हाइल लूप क्या करता है, जब तक की वैल्यू हर की, हालांकि हर लूप यही करते हैं, जब तक की वैल्यू फॉल्स नहीं हो जाती कंडीशन की, तो व्हाइल कंडीशन जब तक कि यहाँ फॉल्स नहीं हो जाती, ठीक है ना, तब तक वो क्या करेगा, व्हाइल लूप को रन करता रहेगा। तो मैं क्या कर देता हूं कि एक बना लेता हूं सीक्रेट अपना, लेट पासवर्ड मान लीजिए अपना राइट पासवर्ड है, तो इसको लिखते हैं कॉन्स्ट, जो कि चेंज नहीं होगा, P W D equal to one two three four five six, ठीक। और मैं क्या करता हूँ, वाइल लूप में लिख देता हूँ, एक वैल्यू इनपुट कराते हूँ, कराते हैं आपसे, तो let your value equal to prompt. Prompt में क्या करेगा कि आपसे वैल्यू लेगा, इंटर पासवर्ड, ठीक। एक मैंने एक एग्जांपल और आपको बताया था इस तरह से कि पासवर्ड अपने को सही मैच कराना है, तो क्या करेंगे अपन, इस तरह से देंगे। तो ये क्या करेगा, प्रॉम्प्ट कराएगा। अगर आपकी जो पासवर्ड की वैल्यू है आप कुछ भी देते हो, जब तक कि क्या होगा, जो आपने पासवर्ड सेट किया है, जो आपने एक दो तीन चार पाँच छह पासवर्ड सेट किया है, वो वैल्यू आपको नहीं मिलती है, तब तक ये वाइल लूप में आपको माँगता रहेगा कि मुझे पासवर्ड दो, ठीक है ना। तो ये क्या करेंगे, योर वैल्यू जब तक कि नॉट इक्वल टू, अगर पासवर्ड के बराबर नहीं होता तो आपसे क्या करेगा, वो पासवर्ड की डिमांड करता रहेगा हमेशा, ठीक है ना। P A double S W R D password की डिमांड करता रहेगा, ठीक। और यहां लिखेगा your console dot log your password is not correct, ठीक है। रिफ्रेश करें, पासवर्ड आपसे मांगा, आपने कुछ भी ऐसी वैल्यू दे दी, ठीक, इंटर किया, तो क्या बोला वो, your password is not correct. अब देते हैं अपन कोई और वैल्यू, फिर से उसने बोला योर पासवर्ड, ये दो लिख गया आ, आ गया है, इसका मतलब है कि सेम लाइन में सेम आउटपुट आया है, तो इसने एक इंक्रीमेंट कर दिया है, ठीक ना। उसको बार बार प्रिंट करने की जगह वो क्या करता है, इंक्रीमेंट करता जाता है। तो अपन एक और वैल्यू देते हैं, एक दो तीन लिखा, फिर से एक गलत पासवर्ड, एक दो तीन चार पाँच छः इंटर किया, तो उसने क्या किया है, लूप को चलाना बंद कर दिया, क्योंकि उसकी जो कंडीशन है वो फॉल्स हो गई, तो वो लूप से बाहर आ गया। अगर आपने इस लूप के बाहर कुछ लिखा था, जैसे console dot log आफ्टर लूप। तो वो क्या करेगा, लूप को जब तक चलाएगा और आगे ये जो लूप के बाहर नहीं आएगा कब तक, जब तक कि ये जो कंडीशन है ये फॉल्स नहीं हो जाती। तो मेरे को फॉल्स कराना है तो पासवर्ड क्या है, एक दो तीन चार पाँच छह। जब तक मैं वही पासवर्ड एकदम सेम नहीं डालूंगा तो वो क्या करेगा, लूप से बाहर नहीं आएगा, ठीक है ना। आफ्टर लूप, लूप से बाहर तब आया जब मैंने पासवर्ड को सही इंटर किया। हाँ, अब देखिए अगर एक और कंडीशन होती है कि वो क्या करता है कि कई बार हमको क्या है वो ब्लॉक कर देता है कि तीन बार से जैसे ही पासवर्ड ज्यादा हुआ है तो वो ब्लॉक कर देगा कि यू आर ब्लॉक, ठीक है ना, और फिर वो प्रॉम्प्ट नहीं करेगा। तो क्या करेंगे, उसके लिए एक काउंटर लेंगे, ठीक है ना, let counter equal to one, पहला अटेम्प्ट उसका, ठीक है ना। और काउंटर की वैल्यू को क्या कराते हैं अपन, जैसे ही वो इंटर करता है एक बार तो क्या करा देंगे, काउंटर की वैल्यू को प्लस प्लस करा देंगे, एक बढ़ा दिया। अब यहाँ अपन एक कंडीशन ले लेते हैं, अगर आ, एक कंडीशन लेते हैं कि इफ काउंटर की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू थ्री हो गई, मतलब तीन बार से ज्यादा उसका पासवर्ड गलत हो गया है, तो यहाँ लिखेंगे console dot log you are block, ये लिखा मैंने, ठीक है ना। और एक चीज और देखेंगे कि इफ, एक और इफ लगा देते हैं, इसमें इफ लगाते हैं, इफ सॉरी ये तो पासवर्ड जब तक गलत होगा तभी तब तक बताएगा, ठीक है ना। काउंटर की वैल्यू क्या करते हैं अपन, प्लस प्लस करेंगे, यू आर ब्लॉक, लास्ट में अपन वैल्यू को प्रिंट कर देते, काउंटर की वैल्यू को प्लस प्लस कराते गए, ठीक। जैसे ही तीन बार से ज्यादा हुआ तो क्या लिख देंगे, यू आर ब्लॉक्ड, ठीक, और उससे वैल्यू को इंटर कराएंगे। लेकिन कब तक इंटर कराएंगे, जब तक कि जो अपनी वैल्यू हुई वो तीन बार से ज्यादा नहीं होती है, ठीक है ना। ज्यादा होती है तो क्या करेंगे अपन, ब्लॉक करा देंगे, नहीं तो उससे पासवर्ड मांगते रहेंगे कि भाई पा, पासवर्ड दो, ठीक है। ये अपन ने क्या कर दिया है, इंटर करा दिया।
चलिए इसको चला के देखते हैं एक बार, तो थोड़ा सा समझ में आए। इंटर अ पासवर्ड पहली बार डाल रहे हैं, तो हेलो, ये पासवर्ड दिया, दूसरी बार दिया, इसने ब्लॉक कर दिया, सॉरी, और ये पासवर्ड को प्रिंट करा ही रहा है, मतलब घूम ही रहा है, कुछ ना कुछ अपन ने गलत किया। चलिए उसको चेक करते हैं क्या गलत किया। Open with Google Chrome, sorry अभी नहीं करते हैं, पहले कोड को अपन समझ लेते हैं। कोड को पहले समझते हैं कि क्या किया। मैंने उससे एक वैल्यू प्रिंट कराई है और एक काउंटर लिया है वन, ठीक है ना। अब मैं क्या करता हूं कि उससे अगर मेरा जो पासवर्ड है, वैल्यू है पासवर्ड बराबर नहीं आता तो क्या करते हैं, सॉरी इसमें दे देते हैं, अपने को तीन बार ही लेना है ना, तो काउंटर की वैल्यू यहाँ कंडीशन दे देते हैं, काउंटर इज लेस देन और इक्वल टू थ्री, तीन बार से ज्यादा अपने को नहीं लेना है, तो ये क्या कर दिया है अपने काउंटर की वैल्यू को यहीं चेक करा लिया है तीन। अगर काउंटर की वैल्यू तीन होती है तो वो क्या करेगा, बाहर निकाल देगा इसको, तो यहाँ लिख देगा यू आर ब्लॉक्ड, ठीक। और नहीं तो अब यहाँ चेक कराते हैं, if your value is equal to equal to password, अगर बराबर होती है तो यहाँ लिखना है you are correct, correct simple से लिख लेते हैं यू आर करेक्ट, नहीं तो उससे क्या है कि नई वैल्यू ले लेते हैं, ठीक। और ये जब तक चलाते रहेंगे जब तक कि काउंटर की वैल्यू जो है अपनी तीन से ज्यादा नहीं, सॉरी काउंटर की ये इसको फॉल्स कराना है, तो जब तक तीन की वैल्यू छोटी रहेगी काउंटर से तब तक ये प्रॉम्प्ट कराता रहेगा। चलिए इसको अब रन करके दे, देखते हैं, होपफुली रन हो जाए, ठीक है ना। इंस्पेक्ट तो अभी हो ही नहीं रहा है, control J, sorry control J, जैसे इसलिए आता है, ये तो एक्स हिस्ट्री डाउनलोड से आता है, कंसोल शिफ्ट जे, ठीक। इसको रिलोड करते हैं, तो इसने क्या किया, अपने से पासवर्ड मांगा, उसको डिलीट कर देता हूँ, पासवर्ड मांगा, मैंने दिया फोर फाइव, तो इसने अपने को कंसोल डॉट लॉग में कुछ दिया नहीं।
कि पासवर्ड अपना सही हुआ कि नहीं हुआ है, अंदर कुछ गया ही नहीं। दो तीन चार, तीन बार से ज्यादा वैल्यू हुई है तो क्या है, उसने ब्लॉक कर दिया है। चौबीस आवर या अड़तालीस घंटे के लिए ब्लॉक, ठीक है ना। तो ये अभी टाइमिंग तो अपन कुछ किए नहीं है इसमें, लेकिन यहाँ पर अपने को ये कंसोल लॉग दिखाना चाहिए यू आर करेक्ट। अगर पासवर्ड आपका सही होता है तो यहाँ यू आर करेक्ट ये दिखाना चाहिए, नहीं तो अपने को प्रॉम्प्ट करना चाहिए इंटर न्यू पासवर्ड के लिए, ठीक ना। तो यू आर, अच्छा यहाँ कंसोल डॉट लॉग तो लिखा ही नहीं, कंसोल डॉट लॉग गलत पासवर्ड के लिए तो उसको बताया ही नहीं कि इनकरेक्ट पासवर्ड पासवर्ड। तो फर्स्ट लेगा वन के लिए, दूसरा लेगा दो के लिए, तीसरा लेगा तीन के लिए, ठीक है ना। चौथी बार भी मांगेगा लेस देन थ्री। रिफ्रेश करे। अब क्या हुआ, पहली बार उसने मांगा तो मैंने क्या किया, फोर्टी फाइव इंटर किया, तो क्या बोला उसने, इनकरेक्ट पासवर्ड। दूसरी बार मैंने क्या किया, सेवेंटी एट दिया, तो वो क्या है, इनकरेक्ट पासवर्ड। तीसरी बार मैंने कुछ और इंटर किया तो फिर उसने क्या कर दिया, मेरे को ब्लॉक कर दिया है और वो लूप के बाहर आ गया, ठीक है ना। सेम अगर हम सही पासवर्ड देते हैं तो क्या करेगा, फिर भी वो लूप क्या है कि चलाता रहेगा, क्योंकि तीन बार उसको लूप चलाना ही है, है ना। यहाँ कंडीशन मैंने थोड़ा सा गलत दिया है, थोड़ा सा और अच्छे से देंगे। देखिए इसने क्या किया है, यू आर करेक्ट और यू आर ब्लॉक, क्योंकि ये बाहर आया है तो इसने क्या किया है, ब्लॉक भी, क्योंकि ये अपन ने वाइल लूप के बाहर लिखा है तो क्या किया है उसने, ब्लॉक भी कर दिया है। तो यहाँ एक कंडीशन और लगा लेते हैं, if counter is greater than three, greater than और इक्वल टू थ्री, तो यू आर ब्लॉक लिखना है, else console dot log you are in. पाँच मिनट की और क्लास बची है, ठीक। इंटर एक पासवर्ड, मैं सही पासवर्ड डाल देता हूँ पहली बार में, तो यहाँ क्या यू आर करेक्ट और यू आर ब्लॉक्ड लिखा है, तो ये शायद रिफ्रेश नहीं किया मैंने, रिफ्रेश कर देता हूँ। ब्लॉक्ड क्यों दिया है, क्योंकि काउंटर तीन से बड़ा है क्या? अच्छा ये काउंटर तीन से बड़ा हो जाएगा, इसको बाद में देखेंगे अपन, है ना। लेकिन ये कंडीशन तो अपनी सही ही हो गई है कि अगर वो तीन से, तीन से ज्यादा बार करता है तो सही हो जाती है अपनी, ठीक है ना। मतलब उसको ब्लॉक कर देता है, अगर तीन से ब-, ज्यादा बार वो गलत किया है तो उसको वो ब्लॉक कर देता है। ये वाली कंडीशन तो अपनी हो ही गई। चलो आज शाम में भी क्लास लगेगी, आज नहीं लगेगी क्लास क्योंकि आज मेरी छुट्टी नहीं है, है ना। कंसोल डॉट लॉग लिखना होगा, हाँ कहीं भी कंसोल डॉट लॉग लिखेंगे तो अपन प्रिंट कर देगा। तो इसको थोड़ा सा और प्रैक्टिस करेंगे और इसको अच्छे से और बनाएंगे, है ना। ये पासवर्ड वाला एक बार और प्रैक्टिस करेंगे आप अपने एंड पे, और जो कंडीशन आपने दी है उसको सेटिस्फाई करेंगे कि अगर तीन बार से ज्यादा होता है तो अपने को उसको ब्लॉक करना है, नहीं तो उससे पासवर्ड इंटर करवाना है और उसको सही बताना है कि हाँ तुम सही हो तुम गलत हो, ठीक ना। तो इसको अपने एंड में भी करके देखेंगे। चलिए ठीक है, क्लास को एंड करते हैं और कल मिलते हैं। एक चीज और इसमें मैं बता देता हूँ कि जैसे, हाँ एक चीज और देख लेते हैं उसके बाद एंड करेंगे। जैसे व्हाइल लूप में मैं क्या करता हूँ, बीच में अपन ब्रेक भी कर सकते हैं व्हाइल लूप को, मतलब बाहर भी आ सकते हैं। जैसे मैंने क्या किया, एक व्हाइल लूप लगाया जो कि आई की वैल्यू इक्वल टू एक वन कर देता हूँ अभी, लेट I equal to ये व्हाइल लूप लगाया, आई की वैल्यू is less than और इक्वल टू वन थाउजेंड। यहाँ मैं एक कंडीशन लगाता हूँ इफ, हाँ तो इससे क्या होगा कि अपना ऊपर वाला भी सेटिस्फाई हो जाएगा क्योंकि यही वाला अपने को अभी तक नहीं मिल रहा था। तो क्या करते हैं कि जैसे ही आई की value equal to equal to hundred होगी तो अपन क्या करेंगे, यहाँ एक ब्रेक स्टेटमेंट लगाते हैं, बस इससे लूप से बाहर आ जाओ। तो क्या होगा, वो कहाँ तक की वैल्यू को प्रिंट करेगा, सिर्फ कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और उसकी व-, वो लूप से बाहर आ जाएगा। और यहाँ आई की वैल्यू को प्लस प्लस भी तो कराना है, I plus plus console dot log और आई की वैल्यू को प्रिंट कराया। देखिए ये कहाँ तक प्रिंट कराएगा, रिलोड करे पेज को, उसने कहाँ तक 99 तक गया। एक्चुअली वो बराबर हो गया, इसको हमको कंसोल डॉट लॉग ऊपर लिखना पड़ेगा, ठीक, तो नीचे नहीं आता, वो ब्रेक कर देता। तो ये 100 तक प्रिंट कराया है, एक से लेके 100 तक। तो जैसे ही उसकी वैल्यू 100 के बराबर हो गई है, उसने लूप को ब्रेक कर दिया है, मतलब लूप से बाहर आ गया। अब देखिए जैसे यहाँ लिख देता हूँ console dot log, console dot log और आफ्टर लूप। ठीक, रिलोड करता हूँ तो ये क्या करेगा, सिर्फ हंड्रेड तक चलेगा, क्योंकि यहाँ उसको एक कंडीशन मैंने और दे दी है कि जैसे ही आई की वैल्यू हंड्रेड हो वो लूप से बाहर आ जाए, ठीक ना। तो वो क्या करेगा, ब्रेक स्टेटमेंट अपन लगाएंगे तो वो क्या करेगा, उसको ब्रेक कर देगा। भले ही लूप की कंडीशन यहाँ सही हो रही हो या गलत हो रही हो, उसको वो नहीं चेक करेगा। जैसे ही ब्रेक स्टेटमेंट उसको मिलेगा वो लूप से बाहर आ जाएगा। तो सेम अपन क्या करते हैं, इस कंडीशन में अप्लाई करते हैं, ठीक। इसमें क्या करते हैं, जैसे ही पासवर्ड उसका करेक्ट हुआ तो एक ब्रेक स्टेटमेंट लगा देते हैं, ठीक। और इनकरेक्ट पासवर्ड अपन क्या है कि इंटर कराते रहेंगे जब तक कि वो गलत वैल्यू को इंटर करता है, ठीक है। अब चेक करते हैं, और जैसे ही काउंटर की वैल्यू थ्री होती है, if counter is greater than or equal to three, तो क्या बोल देगा, लॉग यू आर ब्लॉक्ड, ठीक है ना। तो अब ब्रेक स्टेटमेंट का अपन थोड़ा सा फायदा भी देखेंगे। चलिए रिलोड किया, उसने पासवर्ड मांगा, मैंने पहली बार में ही सही कर दिया तो यू आर करेक्ट, और उसने लूप से बाहर कर दिया अपने को। लेकिन अब मैं क्या है, पासवर्ड गलत डालता हूँ, तो एक बार मैंने गलत डाला इनकरेक्ट पासवर्ड, दो बार मैंने गलत डाला दूसरा पासवर्ड, तीन बार मैंने गलत डाला तीसरा पासवर्ड उसने लिया और डायरेक्ट उसने क्या लिख दिया, यू आर ब्लॉक। तो ये अपनी कंडीशन क्या है, सेटिस्फाई हो गई, यही हम करना भी चाह रहे थे, ठीक है ना। तो उसके लिए क्या अपन यूज करेंगे, ब्रेक स्टेटमेंट का यूज करेंगे, ठीक। अब क्या है कि यहाँ अटेम्प्ट भी अपन दिखा सकते हैं कि कितने अटेम्प्ट हुए हैं उसके, ठीक है ना। तो कंसोल डॉट लॉग, यहाँ एक लॉग और लगा देते हैं, और कितना भी कोड लिख सकते हैं, आपको तो पता ही है। तो अटेम्प्ट ई एम पी टी और फिर यहाँ प्लस स्पेस करके आई की वैल्यू, सॉरी काउंटर की वैल्यू। रिफ्रेश करें, पहली बार दिए कोई भी वैल्यू, अटेम्प्ट टू में, अटेम्प्ट वन तो हो ही गया, अटेम्प्ट टू में इंटर करिए, ठीक, फिर अटेम्प्ट थ्री में इंटर करिए, और ये क्या कर देगा, उसको ब्लॉक कर देगा। तो इस तरह अपन क्या करते हैं, वैल्यू को इंटर करा सकते हैं। ये ऊपर थोड़ा लिख देंगे तो ये सही दिखेगा। अटेम्प्ट वन में इनकरेक्ट पासवर्ड, अटेम्प्ट टू में इनकरेक्ट पासवर्ड, अटेम्प्ट थ्री में ब्लॉक।
ठीक, सूर्यकांत शुक्ला यही करना चाहते थे शायद आप, तो ये हो गया है। इस तरह से अपन उसको यूज कर सकते हैं ब्रेक स्टेटमेंट का यूज करके, ठीक ना। तो ब्रेक का यूज करेंगे, फॉर लूप अच्छे से समझेंगे, प्रैक्टिस करेंगे इसकी, और व्हाइल लूप की भी प्रैक्टिस करेंगे। चलिए ठीक है, अटेम्प्ट ई एम पी टी और फिर यहाँ प्लस स्पेस करके आई की वैल्यू, सॉरी काउंटर की वैल्यू। रिफ्रेश करें, पहली बार दिए कोई भी वैल्यू, अटेम्प्ट टू में, अटेम्प्ट वन तो हो ही गया, अटेम्प्ट टू में इंटर करिए, ठीक, फिर अटेम्प्ट थ्री में इंटर करिए और ये क्या कर देगा, उसको ब्लॉक कर देगा। तो इस तरह अपन क्या करते हैं, वैल्यू को इंटर करा सकते हैं। ये ऊपर थोड़ा लिख देंगे तो ये सही दिखेगा। अटेम्प्ट वन में इनकरेक्ट पासवर्ड, अटेम्प्ट टू में इनकरेक्ट पासवर्ड, अटेम्प्ट थ्री में ब्लॉक।